A very good evening students, welcome you all in shantikunch online classes आज बच्चो देखिए हम ये computer का अपना fourth chapter पढ़ेंगे third class का chapter है ये बच्चो आपके इसमें देखिए हम पढ़ेंगे computer के बारे में computer आप सबको पता है computer एक electronic machine है और इसे कारे करने के लिए बिजले की आउशकता होती है ये हमारे कारे को बहुत ही जल्दी और बिल्कुल सही तरीके से करती है computer विविन डिवाइसों से मिलकर बना होता है जो आप पहले ही पढ़ चुके हैं और इसे एक electronic data processing machine भी कहते हैं अब देखिए बच्चो data क्या होता है data होता है बच्चो जैसे की सूचना और तथ्यों के समूव को हम data कहते हैं जो भी हमारे पास जानकारी होती है वो सूचनाओं का समूव होती है जैसे हमारी date of birth है, हमारी कक्षा है, नाम है, पता है ये सारी हमारे पास क्या है? data है फिर है processing किसी भी data को परिणाम निकालने के लिए computer जो क्रिया करता है उसे हम क्या कहते है? processing कहते है अर्थाथ हमारे द्वारा किये गए आंकडों पर computer द्वारा गढ़ना करना processing कहलाता है नेक्स्ट है देखिए परिणाम जब भी भी आप processing के आधार पर जब आपको result मिलता है वो क्या कहलाता है? आपका परिणाम कहलाता है अब देखिए input computer में data डालने की जो प्रक्रिया होती है वो हमारे क्या कहलाती है? input कहलाती है अब देखिए input और फिर storage में फिर क्या होती है? output हमें मिलता है आप कोई भी चीज निर्देश जो है वो दिये जाते हैं जैसे आप कीबोर्ड की माध्यम से डालते हैं या फिर mouse के च्रो आप उसे बताते हैं निर्देश देते हैं computer को तो फिर उसके बाद उसकी processing होती है प्रक्रिया होती है फिर उसके बाद से output आपको मिलता है उसका देखें जैसे ये है example पहले आप input डालते हैं उसमें फिर उसके बाद से processing होती है और फिर आपको उसका result दिखाई देता है जैके बच्चो तो ये है input, process और output इसके बाद बच्चो हम पढ़ेंगे computer के गुण आप देखें computer के गुण क्या होते हैं computer के बहुत सारे फायदे होते हैं बच्चो है ना, जैसे computer कभी ठकता नहीं है जब आप चाहें इस पर काम कर सकते हैं यदि आपको एक ही पंक्ती जो है वो 50 पार लिखने को कहा जाए तो आप कितने ठक जाएंगे ना इतना टाइडी होगा कि आप बहुर हो जाएंगे पहुच जाएंगे लेकिन computer कभी नहीं उपता और नहीं कभी ठकता है वो सभी कार्यों को आसानी से बिना किसी उबे कर सकता है यदि आपका कोई आवश्य काम है जो आप कम्प्यूटर में स्टोर करके भविश्य में प्रियोग करना चाहते है तो आप वो भी कर सकते हैं बड़े-बड़े आकड़े जो है वो मनुष्य से भी तीवर गती से वो कर सकता है और जो भी आप निर्देश देते हैं लेकिन बशर्ते ये कि आपके जो निर्देश हैं जो भी आप इंस्ट्राक्शन दे रहे हैं कम्प्यूटर को वो बिल्कुल सही होनी चाहिए तो कि कम्प्यूटर जो है उसका खुद कोई दिमाग नहीं होता वो क्या करता है आपकी दिमाग से चलता है अगर आपने सही इंस्ट्राक्शन दी है तो कम्प्यूटर आपको सही रिजल्ट देगा अगर आपने सही इंस्ट्राक्शन कम्प्यूटर को नहीं दी है तो डाफिनिटली वो आपको रिजल्ट सही नहीं दे पाएगा नेक्स्ट है देखिए computer के उपयोग, आप computer के उपयोग क्या-क्या है बच्चों, तो computer का प्रियोग हम स्कूलों में भी करते हैं, सबसे बड़ा example तो आजकल आपके online classes हो रहे हैं, है ना बच्चों, तो computer के थ्रूई तो हो रहे हैं आपके सारी online classes, without net आप क्या कुछ कर सकते हो नई ना, बड़े-बड़े कार्यालों में हिसाब किताब के लिए computer का use किया चाहता है, है ना? और computer का प्रियोग ATM, bank में और कहीं पे हम इसका use करते हैं, है ना? तो ये क्या है कि computer का use है, आजकल तो हम कहीं पे booking करवाना चाहते हैं, कहीं पे हम जाना चाहते हैं, तो उन देखिये मैं आपको दिखा देती हूँ, यह input और output जैसे कि यह सारे इंपुट डिवाइज होता है कि जिसमें जैसे keyboard है, mouse है, यह आपका, यह देखिये mouse है, यह keyboard है यह सारे जो हैं आपके input डिवाइस होता है, यह देखिये, यह hardware और software होता है तो ये है आपके आज का चाप्टर इसमें बच्चो आज के लिए आपको हमवग क्या करना है कि आपको हाड़वेर और सौफवेर की अलग अलग चित्र बनाने है कि कौन से हाड़वेर होते हैं और कौन से सौफवेर होते हैं हाटबेर जिनने आप छू सकते हैं जैसे आप माउस हैं कीबोर्ड हैं और सौफ़वेर जिनने आप छू नहीं सकते हैं ठीके बच्चो तो आज की क्लास में हम इतना ही करते हैं next continue हम अपनी next class में करेंगे